हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं राणी साब को बोलो CID वाले आएं ठीक है सोमवार की रात पो विवेक का खून हो गया और अमें तुम पर शाक है या पक्वास कर रहे आप भला मैं विवेक का खून क्यूं करने लगा अब इस क्यूं का जवाब तो तुम्हें ही देना बड़ेगा मैं विवेक की खून के बारे में कुछ नहीं जानता है ये को अभी आप लोगों ने बता है ह। वो मैं जानता हूँ लेको जँद भोले पन का ना।क मत करो साब साब बता को विवेक को क्यो मा रा runぇ और मैं विवेक का खून नहीं किया है और वैसे भी उसके घर के बाहर सिक्योर्टी गाट थे। तो कोई कैसे उसके घर में गुज़ कर मार सकता है। सिक्योर्टी गाट कुछ नहींगाँ ने कोई दिखा ही ने। ख्या मतलब? मतलब यह कि एक ना दिखने वाला इंसान विबे के घर में आया। और उसने लाइट के जंक्षन बॉक्स के साथ कुछ चेर चाड़ की, यसे लाइट चली गई सर, लाइट चली गई? मैं, मैं, मैं पता लगाता हूँ लाइट गई कोई है उदर? सर, एए! सर, यहाँपे? कोई था यहाँपे? कोई था यहाँपे? कोई था यहाँपे? कोई दिखा? नेक. रोनी, हिल्ला मत! सिक्योर्टी लाइट आणके रहो! सुनल लाइट चाड़ो, देखो! पुण दो, पंकट! वीना, अज दिन भर सिर्फ काम-काम और काम ही रहा है. शरीर भी ठग्या है, पूरी बॉड़ी दरत दे रही है. विवेक, 2400 घंटे सोचोगे, तो बॉड़ी तो पहिन होगा नू? अब इतना बड़ा बिजनेस करना है, तो सोचना तो पड़ेगा ही ना? थोड़ा सोच समझ के काम करोगे, तो बिमार्ग पे प्रेशर कम पड़ेगा ना? यह कोई गुड़े-गुड़ियों का खेल नहीं है, जो चुटकी बजाते ही काम शुरू हो जाए, और चुटकी बजाते ही खेल खात्म. समझ रही हो? ठीक है, काम करती हूँ, मैं लोकीश को बुलाती हूँ, वो तुम्हारी मालिश कर देगा अच्छेज, ठीक है? मालिश नहीं, बस गर्मा गरम एक गलास दूद मेरे लेकर आजाओ, ताकि सारी थकान दोर हो जाए. अच्छा, तो अभी लेका है. प्लीस, थैंक यू. कुली वेक सुब. साब, टीक है? हाँ साब, साब ठीक है, एक तंप ट्रैक पे है. काम हो जाएगा न? आपको जुबान दिया साब, काम हो जाएगा न? जो भी तुम्हें सही लगे, वो साब करो. तुम्हें पूरी छूट है, मगर उसको फिक्स कर दो. आप चिंदा मत करो, साब. वो तैयार हो जाएगा. उसको तैयार करना मेरे बाएहाथ का काम है. गुट. यह लाइट्स को क्या हो गयो? वीना? वीना तुम हो? वीना तुम बोलती क्यों नहीं? यह लाइट्स कैसे चली गई? लोकेश! वीना! वीना जाँश्य करो देखो देखो मैं अंदेरे से नहीं डरता. वीपेश्चाब, वीपेश्चाब, वीपेश्चाब. वीपेश्चाब नमजा खुळेएएग!! को माश्चाब? अश्पुशतर। पूब तब लॉटघफ़, द्रिवाइख लॉटदा। जबीरी हुए। मुखेंग! सरथल लगता है करीकर चाकु कुर से वार के है। यह देखिए, गतने का और चाकू घुपने का लिशान है गाओ के पैटर्ण देखे लगता है कि भाओ जाओ चाकू के नहीं है किसी और चीज से खून के अगे है ऐसा कि लगता है, सार, आपको? यह देखो, यह जो गाओ के पैटर्ण देख रहा हूँ एक तम बराबर बराबर है, यह ही साइस के, और यह जाधा गहरे नहीं है, तो चाकु का घहा होता, तो बड़ा होता, गहरा होता और ऐसे पैटन में नहीं बनता? बतलब सर, चाकू जैसा एक कोई छोटा आतियार है और उसे बार-बार मार के खूंगी है रखता तो ऐसे ही है साफ साफ है अजब ये खुना है साफ मैं नीचे अपने कमरे में था जब विवेक साफ के चीखनी के वा सुनी तो मैं तौड के ओपर आए साफ मैं धर्वासा खुणने के बहुत भुशिश की लेकिं धर्वासा अंदर से बढ़ से उसे चिला रहे इसलिवे धर्मासा तो न्दर गया और मिले देखा ऐफ अफे जौडे के अंदर अदर तो आपने को नहीं दिखना है भी लोस्य अजीमे साहब ठाभ हुड हुनि दिखा ही नहीं उर शर बांत है अंदर सा ez तुम अर अधर है तो यहां पर याउठ ही स्हाब वस्वत लाइट नहीं थी तरव hourज को के अंदर आ तो लाइट 어 कमाल एसर, यह कैसा खुनी है, जो लाइट में भी नहीं दिखा थे, कलिये आत्मा यह भी तो हो सकता है कि जब कमरे में अंधेरा था, उसी वक खुनी दरवाजे बाहर गया? कमरे से बाहर जाने का और कोई रस्ता दो दिखने ही रहा है, वही तो, कमरे से बाहर जाने का एकी रास्ता है, वह है यह दरवाजा है, दरवाजा अंदर से बनता, और लोकेश पी यह दरवाजा खुला, और इसका तो यहां पर खुनी को देखानी है, कमाल है पॉतिया कहानी सुराते थे पंकज एक तो यह कहानी नहीं है हकीकत अर यह भूतियानी है कोई यहाँ पर आता है बिना आतियार के खूम करता है और चले जाता है कहां से जाने का तो यही एक रास्ता है यह दर्वाजा लेकिन सर आप बीना तो सीडियों से उपर आ रहे थे और अगर पुनी यह से जाता तो उसे दिखता जरूर गमाल है यार यह यह लाइट का आना जाना इसका कुछ ने कुछ कनेक्शन है इस केस के साथ लाइट का जंक्शन बोक आप यह लाइट शुच्छ बाद प्रवाजा से लाइट के लिए यह लेकिन फून कर गया तुम्हें पता नहीं चला देखेशन मैं अबनी डूटी तरह आओं ना कोई भाल गया है अलएट तुचे कुछ अवामी आया है अवामी का एब हो गया है यह लाइट शुचाब किसने के थी आज़े है? बाताने साब, अचानक ओफ हो गई मैंने सुचा फूच उड़ गया हो जो कोई स्पार्क वाख था जंक्शन बॉक्स पर? नहीं साब, स्पार्क नहीं हो था लाइट चली गई और जैसे ही लाइट चली गई, तरह जिंक्शन बॉक्स की तरफ लोड़ा जएका बागि साब के गरव लाइट रह हमारी क्यून है? और जएका साब जंक्शन बॉक्स पुला ता जंक्शन बॉक्स का सुच बी बन था और मैंने ओन्किया साब, जैसे ही ओन्किया लाइट आगे कोई तो आया था यहां पर, जिसने लाइट के साथ छेर चार की है उबेक की बीवी, वीना, उससे भी पूछ लेता है वीना री, हमें मालूम है यह प्राम बश्किल समय आप ते लिए पर हम लोगी थोड़े हैरान है कि यहां पे सब के रहते हुए विवेक का खून हो जाता है और किसी ने भी खूनी को देखा नहीं सर इस बात का जवाब मेरे पास भी नहीं है, मैं खुद हैरान हूँ, खूनी कहां से हवा बनकर आया और कहां चला गया मैं मेरे बच्चों को क्या जवाब दूगी सर उन पर क्या भी थेगी इनमत रखो समय के साथ सथ बच्चें भी समझ जाएंगे हरे अब हमाने जापने सर में ऐर क किसले मैं जान गया सुर्जों का हैं शयॕण कर रहिए जॉपैन किसी में जोईंट वेंचर था ईंडियार जपैन जोस्तों गया ही, पताने अब इस कंपनी का क्या होगा? विवेक किसी से कोई दुश्मनी थी क्या? या आजकल कुछ स्ट्रेस में हो, कोई दंकी बरे फोन, ऐसा कुछ? नहीं सर्, कभी किसी की दंकी या फिर कुछ ऐसा उन्हें नहीं बताया या लेकिन वह जैपन की दील को लेकर काफी टेंशन में रहते थे किस तरह की टेंशन? दील होगी भी या नहीं? लेकिन सर, एक बात और थी क्या? सर, कुछ दिन पहले विवेक एक बहुत अजीब आग्मी से मिले थी अरे आप शिंता मत करो आप ने मुष्मर वरोसा किया अतना वादा पुरा किया अब मैं भी आपका वादा पुरा करूंगा पुलीस को पनक भी नहीं होनी चाहिए साब पपन नाम हो पुछ में वरोसा है ना? विश्वास से इसलिए काम दिया तुम्हे बस अब पपन का कमाल देखो पपन पपन जैसा आपने बताया उससे तो यही लगता है कि यह पुराना मजरिम और हर मजरिम का रेकॉर्ड है हमारे पास आप उसकी फोटो देहीं ही तो पैचान नहीं? जी सब ठीक है यह जल्दी इस पपन का पता चल जाएगा पर उसने क्या किया था वो भी आपनों कशा की अदम सही बस यह खूल चाकु से नहीं हुआ तो भी किस अप्यार से वाँ जो कोई भी देख नहीं पाया यहां तक कि लोकेश को भी वह आपनों भी दिखाई नहीं पड़ा अबसा प्यार भी नहीं नजर आया और कमाल की बात यह खुनी भी दिखाई नहीं दिया यह तो पहली होगी पून हुआ पूनी नजर नहीं आया जाओ चाकु जैसे हैं लेकित पून चाकु से नहीं पहली तो है अबजी और इस पहली को सॉल्ट करने के लिए आप लोगों को कड़ी मशक्कत करने पड़ेगी देख वास, हम दोग आत्मा में तो इश्वास नहीं करने लेकिन साइंस साइंस से कुछ भी किया जा सकता है और मुझे लगता है किसी मौडरन साइंस की टेखनी का इस्तेमाल किया गया है इस खुन में हाइटेक खुनी हाइटेक यो सकता है और ना दिखने वाले खुनी को लाइटसाफ करने की क्या जगवती माना कि खुनी हाइटेक है योवी फिंगर्पिंट्स लेका इसमें सिर्थ विवेक और उसकी पत्तनी के पिंगर्पिंट्स लेका इसमें प्लानिंग के साथ कून किया देगा ताकि सभूती नमेले काम करते है इस विवेक के घर में जितने वी लोगे उन सबसे अलग अलग स्टेश्मेंट लेते हैं सबसे पूछताच करते हैं कि उस रात हुआ क्या था खुनी ने अंधेरे का फाइदा उठाया है अब हम भी अंधेरे में निशारा लगाएंगे सर जब ये खुन बुरा होगा तो वो खुनी अंधेरी होगा सर जैसे ही वीना भार गे उसे खुन कर दिया ये थिवरी हो सकती अपंकर्ज अगर लाइट नहीं गई उती तो तो पर सब दो खुनी होगे एक लाइट ओपरेट कर रहोगा और अंधे खुन कर रहोगा अगर जुसने लाइट ओफ करी वो वो कहाँ था वहाँ पर तो गाड खड़ा था उसने बोला ना उसने किसी को अंदर आते देखा ना कोई बार गया सर लेकिन जब वीना भार गे थी तो उसने दर्वाजा खुला वाँ देखा था सर तो उसकता है कि दर्वाजे के अपर उसके उभली के निशान हो खुणी यहां वी चालाक निख्ला. सारुकेसाब ने बताया ना? यहां कमरेक अंदर हमें एक भी फिंगर्प्रिंट्स नहीं मिलें, एक? इसमिए हंगलप्स पहेंने होंगे, सर. इसलिए शाय की नहीं मिलें. हंगलप्स तू पहेंने होंगे. विवेक की बोड़ी यहां पड़ी थी, मतलब यहां कहीं खड़ा होगा, एक मिनट यहां खड़े होना जरा, पंपिक कुनी कुनी जब अंदर आया तो दरवाजा खुला हुआ था जैसे ही लाइट गई, कुनी अंदर आया, उसने दरवाजा बंग किया अंदेरे में उसने विवेक का खून कर दिया, प्रिकिन जब लोकेश आया था, तो यह दरवाजा अंदर से बंग था आँ सर, कुनी अंदर ही होगा सर, करेक्ट, और जैसे लोकेश दरवाजा खोल के आया, कुनी चुपके से यहां से निकल गया अगर, कुनी यहां से गया है, तो लोकेश तो यह नहीं घड़ा था, उससे तो दिखना चिया था लोकेश का कहना उसने सिर्फ यहां पर विवेक की बॉड़ी देखी थी, कुनी उसे नजर नहीं आया सर, यह लोकेशन है, यह जूट पूरा है सर, लगता तो नहीं है, इंट्रोगेशन में अच्छे-च्छे जूट बोलने वाले ना, लडखड़ा नहीं लगते है, उनकी जबान कांपने लगती है, ऐसा लगता नहीं है वह जूट बोल रहा है, तो पर कौन है यहां, वीना न सर, मरने से पहले वीवेक ने जिस नंबर पर फोन किया था, वो नंबर एक दीन पहले चुरी हो गया था, और अब वो अन अविलेबल आ रहा है, अन अभी नहीं मिले, को जो पपनका होगा था यह, पपनखा नंबर होगा, क्या पता चलो उसके बारे, सर पुर भी ट्रेस कर सरी है, उसका क्रिमिनल रेकॉर्ड भी चेक करें सिर, बहुत जल्द पता चल जाएगा यही है, यही है? Sir, सरीयरेखे, Sir, हमारे रेकॉर्ड में तो कई सारे पपन है, लेकिन बीना के बताए नुसार यह लगी आदमें, जिसकी हमें दलाश है Sir, यह लगी आदमी है जिसे मैंने विवेक के साथ देखा था आप अपर अपर आप अपर हमारे रिकॉर्ड के इसार से तो यह मजरिम बहुत ही खतरना कैसा है खुणी है और अगर विबेप में से पैसे दिये हैं तो जरू कुण क्या हो बैसने और अभी यह बेल पर बाहर है और पुलिस्टेशन पे हाजरी देने के लिए जाता है रोस अपर इस्टेशन ने जाता है यह हाजरी देने के लिए सर यहाँ से पास हो गया सबजी ले लो भाई सबजी ले लो सबजी ले लो सर पपन यहां से निकल गया है ले बाया तेरा ठेला समाल ले उसको तेरी रोक के रख चाहे वो रोए या हसे तुम उसकी चिंदा बद कर जब तब तक वो हमारे पासे बाजी हमारे हाथ में है तुम लो वेरा इंतिजार करो और कुछ भी गडबर हुआ तुम एसे को नहीं यह चीडी का गुलाम तुमारी तरफ गया है देखना जरा काई साल लगा अबारा इंविटेशन भारत साहब देखो देखो आप लोग जो कोई भी हो मुझे अब मेरे बेटे को छोड़ दो मैं आप लोगों से रहम की भीक मांगता हूं रहम दो मेरे बेटे को शोड़ दो मुझे ला तुम चाहिए ना तुम चाहिए ना तुम आप बेटा मैं चाहता हूं कि तुम विवेक सर की बेट पास करो विवेक सर खुश तो मैं खुश यह पॉरसिबल नहीं है मैं इंगियन मिनिस्ट्री में एक एंपलॉई हूँ, माना कि इस सारे कॉंट्रेक्ट मेरे जरी पास होते हैं, लेकिन मैं ऐसे ही किसी कम्त्री का कॉंट्रेक्ट कैसे पास करवा हूँ, सर? मिस्टर भरत, तुम ना मामले की कंभीरता को नहीं समझ रहे हो, तुम्हारे बेटे के साथ क्या हो सकता है, तुम सपने में भी नहीं सोच सकते हैं, सपने में तुम भी नहीं सोच सकते हैं, अब तुम्हारे साथ क्या होने होने होला है, कुट्टे की दुम कभी सुद्रेगा तो समानब पर आए और ऐसा कान कर रहा है अब अंदर जाएगा ना तो बाहर नहीं आएगा सर में मिनिस्ट्री के तरफ से काम कर रहता है जतनी भी सील बीड इंडिन फर्म्स की तरफ से होती है उसका इंचार्ज था मैं चीनिय जापनी कंपनियों के पास अपने देश में नीला नमी का कारया ले था लेकिन सभी भारती बोलिया उनके पास आएं किसी विदेशी कंपनी को भी कॉंटर्ट में लाद रखिया नहीं सर इसके बारे में सभी की कॉमन राय थी क्योंकि भारती के पास चीप लेवर और रो माटीर इजली अबेल था इसलिए दूसरी विदेशी कंपनी को कॉंटर्ट मिलना मुश्किल था सर इस निलामी का चक्कर तो समझ भी आ गया है सर इस दूसरी विवेक ने बिलामी को अपने फियर में करने के लिए इनके बेटे को किजनाप किया मगर विवेक को किस ने मारा होगा और क्यों ये काम तुदरूर्व इस इंचिन कंपनी का ही है जो इक को मॉपिटीटर था इसी चक्कर में हुआ ही है सर अब और लिस्त ला विवेक, इन दूनों पे अलावा राकेश, प्रमेश, शिवानी, पराणी और नविन. अच्छा भरत जी, इन में से आप तो कौन लगता है जो विवेक के खिलाब बोली लगाने वाला सबसे ज़्यादा? सर, यहने ऐसा कोई आदमी जो विवेक के ये बिट जीतने से दुखी हो, या फिर उसे कोई नुकसान हो? सर, ऐसे तो दो लोग हो सकते हैं, रोनी और नवीन. रोनी और नवीन. तो तिल मिल लो इस रोनी और नवीन से पूछ राज परो उसे. पता तो चले, आए कौन ऐसा जो बिना दिखे भी खून कर सकता है. जी, कहिए, किसी मिलना है? रोनी सापको बोलो, C.I.D. वन ले आए. रोनी, आप आर ने जाएंगा बिदरुक्की, आपकी जान को खात्र है, यह वई खोनी हो सकते हैं. रोनी, आप बिलना मत. रोनी, यहाँ कोई है, कोई है, सार यहाँ बोलो, C.I.D. रोनी, मैं से रोनी, आप बिलना मत. सार, इम में देखता है, देखो. अंकाज! ओ नो, रोनी! साम, साब को क्या हुआ? टेक में एंट. He's no more. बार जाते बे कोई दिखा था क्या? नहीं, सार, मैं वाँ जंक्शन पे गया, लाइट आउन के और देखा कि हमारे दुसरे सीकरूटी गेट के पास ब्योष पड़ा हुआ है, और मैं अंदेर अगया है, सार. अलो, सार. सार, हम रोनी को बचानी पाएं. He's dead. अज़ आई पाएं. आई सार, कैसे हो सकता है, अभीछी? खुन तुमारे सामने वह, और तुम कहरो कि तुमने खुनी को देखा तक नहीं? आँ सार, पर एले तो हम सुनी सुनाई बातों पर यकीन कर रहे थे. पर यहाँ तो हम लोग मुजूद थे हैं, सार. कोई नहीं दिखा? मतलब विवेक के खुन की यह सार? नहीं सार. यह किस तरह का खुनी यह सार? जो है, मगर दिखा ही नहीं देता है. वहीं तो. पर इतना पक्का है कि मैंने वहाँ पर कोई शैडो जैसी देखी थी. कुछ अजीब सी, I mean, एक्ष्प्लेण करना मश्किल हो रहा है, मगर... सालूंके, यहार फोटोस ही कुछ पता जल रहा है तुए. Boss, लगावा तुभू, शायद कुछ हाथ लग जाए. लेकिन एक बात पक्की है, यह खुन भी वैसे ही गा है, जैसे इससे पहले को खुन हुआ है. यह देखो, तुछ यह देखो यहां फोटो में यह हल्की सिरोष्टी में यह को चाक्रती दिखाए दे रहे है, शेडो जैसे, बिना आकार के, यह क्या है, यह समझ में नहीं आ रहा है. सालूंके साब, मैं पहले सी कहे रहा था, यह जरूर कोई आत्मा है. सार, वह जो कोई भी था, मैंने उसे महसूस किया था सर, मैंने उसे पकड़ने की कोचिश की लिखे रहे हो आत्मा ही नहीं है. देखो यार यार यह आत्मा आत्मा कुछ नहीं होता है. पॉस यह क्या है यह अभी तक पता ने लगा पाया हूँ. सरंके, यह किस-किसल का हतियार इस खोन्नी ने? यह मस्, यह हतियार, इसे शूरी केन का थे मस्. शूरी केन? अब इस तरह का हतियार तो मैंने मार्शिल आर्ट वाली फिल्मों में देखा है. अरे, इसे तो वो निंजाज यूज करते हैं, वो… निंजार? यह जापनीज हतियार है, निंजाज इस्टाइल के हतियार इस्तिमाल करते हैं. जापान, निंजा, और यह ओक्ष्ण भी जापान में होने माला है सर्थ, तो कहीं इन सब का कनेक्शन जापान से तो ने? बिल्कुल है, जपान से कनेक्शन है, इस राकेश से मिलना पड़ेगा, वही गया था ना जपान, किसी डील के बारे में बात करने, राकेश तुम विवेक के बाटना दो हैं, तो तो तुम ज़रूर जानते होंगे, कि विवेक ने विड हासिल करने के लिए पपन नाम के किस कि गुंडे को हायर किया था, भरत के बेटे को किद्नाप करने के नहीं है, है ना, नई सर, इसके बार में मुझे कुछ भी मालूम नहीं है, अरे, ऐसे कैसे हो सकता है, इतनी बड़ी बात और पार्टनर को पता नहीं है, सर, वो मुझे काफी बाते चपाता था, इसलिए बि अच्छ वैसे आप जापाँ गाए थे ना, विवेक के कून से पहले है यह क्या करने कहते है अप। प्रोजेक को मामला था, इसके लिए मैं जपान गया था, मगर विवेक यहीं से सारे अपरेशन हैंडल कर रहा था ओलिक्का प्रोजेक्ट, क्या, क्या प्रोजेक्ट हदर आए, डीटिल में बता तो सी जपान में एक द्वीप है जिसे इतहासिक और पवित्र माना जाता है, वहां के लोग औल्रिक्ट प्रोजेक्ट को लगाने के लिए मना कर रहे थे पवित्र समन्ती द्वीप, क्या पवित्र है उस आइलेंड में? कुछ पराने योदां को वहां पे दिफनाए गया था. जयसे, Samurais, Ronins and Ninjas. Samurai, Ronins, Ninjas. पुराने योदां को दिफना दिया था, महाँ पर सर्य कोई इत्तफाक है या कुछ और ये जो निंजा से ये पुराने दार के हत्यारे थे सर्जपान में यहाज भी काफे लोग इनलों को मानते हैं तो वो लोग नहीं चाहते होंगे अंगे कि वुस जगे पोड दिलिंग हो और उनलों बैसे । अ, हो सकता है!!! हो सकता है, पड़ हो सकता है यह अदो हो सकता है कि यह अपसी द्श्श्मन कोई बिज्नेस राइबल है नवीन तो नहीं हो सकता है, क्योंकि जब दूसरा खुन हुआ, तब मैं आल पूर्विय उसी के साथ है. तो विद ये बच्चे तीन बिड़र्स, सिवानी, प्रमेश और कार्थिक, तिनों को बुला लेतनी यहाँ पर? कार्थिक, प्रमेश, शिवात, तो तुम तीन भारतिये थे विवेक के साथ, बिड़ करने में, जपान में. मगर डील हमारे हाथ में आई नहीं. और इसी वज़े से विवेक और रॉनी का खुन हुआ है. कार्थिक आप कहा थे जब ये तोनों खुन हुए? तो ये विवेक पूछ सकते हैं, सर. और परमेश? सर, मैं सामाजी प्यक्ती हूँ. और सर, इसके अगवा सर वो अपसर हैं. और सर, जिस वक्त खुन वा नहीं के साथ ही था, सर. ये भी तो हो सकता है ना? ये खुन तुम लोगों ने करवायों? सर, हम क्यों खुन करवाने लगें? सब अपने अपने नकीव का खाते हैं, सर. और डील नहीं हुए तो क्या हुआ, सर? कभी ना कभी कोई ना कोई डील तो हो ही चाहेगी. बसे आप कहा थे, शिवानी? जब ये खुन हुए? सर, मैं जापान गई थी. क्या करने गई थी आप, जापान में? सर, एक मजबूरी आगे थी. मजबूरी? कैसी मजबूरी? सर, कुछ विदेशी कंप्तियां हमारी भारतिय कंप्तियों के बारे में गलत अफ़ाय ओडा रहे थी. उसी बज़े से भारतिय कंप्तियों को बहुत ही चिंता हो रहे थी. तो हम वहां उनकी चिंता दूर करने गए और यह बता रहे गए थी कि भारतियों सबसे भैतल होती है. और वैसे भी, सर, हमने अपनी बिट्स विद्रॉ कर ले थी. तो फिर हम क्यों मारेंगे उनके? और बिट्स विद्रॉ करने की कोई खास वज़े? सर, वज़े सर, यह थी है कि हम लोग अपनी जिंदगी में सब टेंशन नहीं चाहते हैं. और सब हम लोग किसी भी तरह का कोई रिस्क में ही चाहते हैं. सर, हम लोग को सर, जो भी मिल रहा हैं सर, हम उतने में खुश हैं. पर अब तो यह नवीनी बचा, इसने तो बिट भी वापस नहीं लिए. तो कई नवीनी तो नहीं यह सब किया है. यब यह भी थो होसकता है, कि अगला शिकार नवीनी हो. नवीन, तुमने बिट क्यों नहीं कांसिल की, जब सारे लोग पीछे हट गए थे? ऐसे कैसे मैं पीछे हट जाता हैं? इस कॉंट्राइक को पाने के लिए मैंने कितने ही महिनों मैनत की है, पता है तुम हैगा? मुझे लगा कि अगर ये कॉंट्राइक्ट मेरे हाथ में आ गया, तो मेरे सारी दुनिया बदल जाएगी. अब तो दुनिया से जाने की ही नौबत आ गई है, तुम समझते क्यों नहीं हो, अगर तुम चलेगे तो मेरा क्या होगा? अगर तरने की कोई बात नहीं है, हमें कुछ नहीं होगा, CID की पूरी टीम हमारे साथ है. अरे, CID वालों के सामने वो मार के चला गया, और CID वाले क्या है? कुछ नहीं कर पाये वो. CID की टीम पे बरोसा अ अख़्ों तुम, हमें कुछ नहीं होगा. पंकज, तुम्हें पता है नहाँ हमें क्या करना है? नो औरिया, नो. मैं आता हूँ. यह है वो जंक्शिन बॉक्स, जिसके उसे सारा पंगा हो रहा है. मैं देखता हूँ, यह कौन है? यह जगह सही है. यह जगह सही है. यह! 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 कॉलर! यह! वाना! नवीन, यह लाइट को क्या होगा? अरे, कुछ नहीं हो. नहीं, नहीं, वो आगे है. अरे, कुछ नहीं होगा. कुछ नहीं होगा आपको. प्लीज, रिलास्ट हो जाएए. रिलास्ट हो जाएए. नवीन! साम्नियाओ, तुम्हें वाइडा है लेगा? अरे, नहीं. एए! कॉने यापके? एए! कॉने यापके? एए! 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 अबलो, ठीके? कुने यापके? मैंने वाँपर छे गोलियां चलाई थी. उनमेंसे पांच गोलियां तो मिल गई, मगर एक गोली उस खूनी को जरूर लगी. एक गोली खूनी को लगी है? तो पुरली तो यकिन नहीं सुथ कैसे कह सती हो कि छेवे से एक गोली खूनी को लगी है? क्या माँपर पर खून वगरा गिरा था? नहीं, सर, खून तो नहीं था माँपर. लेकिन गोली लगने की आवाज जरूर आई थी. कर कोली लगी है तो खून तो निकले काई? गर के अंदर ना सही तो गर के बाहर कहीं मिला? नहीं, सर, अमने अच्छे से चेक किया था. वह पर खून था ही नहीं. उसर, कर सर, खूनी ने बुलेट प्रूफ एस प्रैन रख्यों. सर, यह भी तो हो सकते है कि यह काले उस बुलेट प्रूफ पेस्ट का टुकड़ा हो? सरुके, कि इस काले कपड़े के टुकड़े से कुछ? पता चल्ला है तुछे? नहीं, बॉस, इस कपड़े पर से भी खून के ट्रेसेस तो नहीं मिलें. खून के अलावा कुछ. मिला तुछे, यह कपड़ा, यह कपड़ा इतना काला है, इतना काला है कि विश्वास नहीं होता है. इस पर से कोई भी रिफलेक्शन होई नहीं सकता है. रिफ्लेक्शन नहीं हो सकता, मतलब ये फ्रेडी, कि जब आप किसी भी चीज पर लाइट डालते हैं, तो वो लाइट थोड़ी सी रिफ्लेक्ट होके आपकी आँखों में आती है, इसी से पता चलता क्या चीज है, उसका गलर क्या है ये सब कुछ, लेकिन इस कपड़े पर अ ये यहां पर ये लाइट है, हम आम इसे ट्रैवल करते हैं इस कपड़े पर, और ये देखो, लेकिन आपको, मतलब इस कपड़े ने सारी कि सारी लाइट अब्सॉर्ब कर ले है, और ये देखो, कपड़े से बार आये तो फिर से लाइट दिखाए देना शुरू होगी, जो भी है जल्ली बता दे, बस मैं जानता हूँ कि ये क्या है और खूब कैसे हुआ है शिखा, क्या वा तुमें? क्यो उतनी परिशान लग रहे हुए? हमें कुछ नहीं होगा, रिलाक्स होजाओं क्या से रिलाक्स होजाओ? तुम्हें कुछ होगया तो… शिखा, मैंने बूला हमें कुछ नहीं होगा नवीर, ये लेट केसे चलिए गए? शिखा, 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 शिखा तुम्हें भागया है कोई नहीं आए? शिखा तुम्हें माड़े लेगा शिखा, इलके ताब एक गलास दूद अपने हाथों से लेकर आजाओ सारी थकान दूरु जाएगे अच्छा, अभी लेकर आटिए प्लीज, टेंक्यू मैंने सोचा नहीं था कि कोई मुझे भी पकड़ सकेगा हमने भी नहीं सोचा था कि एक पत्नी अपने पती का खून करतेगी अपरादी चाय जितना दिमाग लगाकर अपराद को अंजाम दे कहीं न कहीं उसे कोई न कोई गलती होई जाती है मैंने तो कोई गलती नहीं करी फिर भी आप लोगों ने मुझे पकड़ लिया नहीं, गलती होई तुमसे ये कपड़ा पैन के तुमने बहुत अकलवंदी दिखाई थी लेकिन इस कपड़े के टुकड़ा हमें खिडकी में से मिल गया खिडकी पे पसावा वो कपड़ा हमारे लिए सबूत बन गया और उस्ही कपड़े के वेशे तुम हमारे पकड़ में आ गई ये कैसा कपड़ा है सर मैंने इसके बारे ने पहले सिफ सुना था बस मुझे पता नहीं था कि इसका इस्तेमाल किया जा सकता है वो भी इस तरीके से इसे जिस जिस व्यक्ति ने बनाया उसने अपने हिसाब से इसको नाम दिया लेकिन एक बात पकी है ये दुनिया की सबसे ज्यादा काली चीज है मैं तु कुछ समझा नहीं सीधे तरीके से ये बात है फ्रेडी कि अगर इस कपड़े का कोई सूट बना करके पहन लेगा वो व्यक्ति आपको दिखाई नहीं देगा तब तक जब तक कि उसके आसपास की सारी लाइट्स इलिमेनेट ना हो जाए वो दिखाई ने देगा अगर दिखाई देगा तो सिर्थ एक आकरती दिखाई देगी एक चाया वो भी पिना किसी रूप के एक 3D से 2D ने बदल जाने की प्रक्रिया है अरे सर कोई तो लाइट होगे जिससे यह दिखे ऐसी कोई लाइट में ना इंफरारेड लाइट ना यूवी लाइट ना यह लाइट स्पेक्ट्रम अब यह तो नवीं से कहो कि वो विड विड्रॉन ना करें और यह इंफरमेशन सब में फैला दो सर इस बात के फैलते ही उस पर फिर से हम लाव सकता है यही तो हम चाहते हैं पुर्वी यही तो हम चाहते हैं यह ब्लैक फैबरिक लाइट को एब्जॉब कर लेता है लेकिन हीट को एब्जॉब नहीं करता हीट को तो रिफ्लेक करेगा ही हम खूनी को पकडेंगे थरमल बी आस, खेल खताम, पता चल्गिया ना? किस तरह से इस काली डेस के वे से तुम्हारा खेल खतम होगे? अब जल्दी से बताओ, अब ने पती का खून क्यों क्या तुमने? नफरत थी मुझे उससे, उसकी बीवी कहलाते हुए भी मुझे शरम आती थी क्यों? ऐसा क्या करता था वो कि तुम्हें इतनी नफरत थी? यह जो बिजनस था मेरे पापा ने उसे दिया था इतना बड़ा एंपायर खड़ा करके दिया उसे और वो उसे मिट्टी में मिलाने की कोशिश कर रहा था गुंडों के बडॉलत कॉंट्रैक्ट लेता था वहाना मतलब है कि वो खुद अपना बिजनस खराब कर रहा था कर नहीं रहा था, कर दिया था मेरी फैमिली बैंक कर अपसी की गिंती में थी बिजनस खराब चल रहा था तो? उसे बादशीत कर दी, उसे समझा थी, उसे जान से मार दिया मैंने उसे बहुत समझाने की कोशिश की थी पर वो नहीं समझा और मजबूरन मुझे एक अदम उठाना पड़ा मुझे मेरे बच्चों के बार में सोचना था उन्हें थो मैं भूखा नी मार सकती तो इसलिए सारा बिजनेस तुमने अपने हाथ में ले लिया हाँ मैंने जपैन के कंपनी के अप्रोच किया था चिपकर छोटे-छोटे कॉंट्राक्ट और पैसों के बदले मैंने तै कि भारतिय कंपनी कॉंट्रेक्ट पर कोई बोली ना लगा सके और इसलिए मैंने सभी बोली लगाने वालों क मारने का प्लान किया और धेने मारने के लिए ऐसे हपयार का इस्तेमाल के जो निनजाज इसतेमाल करते हैं हां क्या मिला यह सब करके riding जेड ुद्चों के लिए तुमने गुनाद करास्त आपनाया अब वो बेचारी आना तो जाएंगे